को एक सर्प्राइज देती हूँ यह मैंने सोचा नहीं था कि यह कुछ इतना बड़ा मतलब मुझे रैक मिलेगा हलो फ्रेंड्स राधे राधे कैसे हैं आप लोग तो आज का वीडियो होने वाला है बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग क्योंकि मैंने जनमास्टमी के लिए कुछ डेकोरेशन का जो मेरा सामान रह गया था वो मैं आज अन्बॉक्सिंग करने वाली हूँ इस वीडियो में औ अपाकोजी के कपड़ों को और उनकी जोल्री इसको मंदिर के सारे सामान को पूजा पाथ की सामगरी को कैसे और गनाइज करती हूँ चली सबसे फस्ट पारसल खोलते हैं अब मुझे नहीं पता है में इसमें कोई डेकोरेशन का सामान है हां मैंने इसको मतलब पारसल तो ऊ बहुत ही ज्यादा प्रिटी आए हैं आप यह देख सकते हैं देखें कितने सुन्दर हैं अलवेट का कपड़ा है यह मुझे लगता है कि यह प्लास्टिक में है कुछ तो बहुत ही अच्छे लगे और क्वाल्टी वाइज में को 5 में 5 नंबर दूंगी क्योंकि मुझे और नेक्स वीडियो में इनको जरूर बनाने वाली हूँ आप लोग मुझे कमेंट कीजेगा अगर मुझे ज्यादा कमेंट आए तो मैं इन हेंगिंग्स को बनाने का ट्रिक आप लोग को आप सिखाऊंगी क्योंकि मैं इसको इपर देख लिया है तो यह कैसे बनेगा मुझ मुझेव पता है तो नेक्स वीडियो में इस वाली यह जरूर बनाने वाली हूँ तो चलिए अब हम अपना नेक्स पार्सल ओपन कर लेते हैं तो नेक्स्ट पार्सल हमारा यह हैं धिया है यह मैंने एक किछली वीडियो में भी आप लोग के साथ शेया किये हैं ब़ंग्त म मैंने सोचा कि क्यों ना भी मैं जैसे की डेकोरिशन और स्टोरेज दौनों की वीडियो बना रही हूं तो मैंने सोचा कि इसको आप लोग के साथ इसको दुबारा से शेयर कर देती हूं तो यह भी मुझे काफी अच्छे लगे पसंदाए मुझे यह मंदिर में अपने डेकोर कि इसमें देखिए गनेश जी बने हुए है और यह दिया है और अगर अपन चाहे तो इसमें फ्लॉवर भी डेकोरेट कर सकते हैं तो आप लोग को मैं जितने भी पार्सल कोलने वाली हूं इसमें सबसे बेस्ट प्रोड़क्ट कौन सा लगा तो यह अब हम अपना नेक्स प है यह तो यह लंग में है आप देखिए इनकी भी क्वाल्टी काफी अच्छी है और इनको भी मैं अब घर पर बना सकती हूं तो यह इसका भी मतलब जो डेकोरेशन के आईटा में क्योंकि अभी गड़पती भी आने वाली है तो मैं काफी चीजे आप डेकोरेशन से बाकि यह सारी डेकोरेशन की चीजें 200 से 200 के बीच में हैं तो आप लोग अगर इनको पर्चेस करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कीज़ेगा मैं आप लोको लिंक दे दूँगी चली तो हमारा लास्ट पार सल बचा है अब जिसको मुझे मतलब खोलनी का काफी दिनों से इ बेला हुआ है अब इसको मुझे अरेंज करना है कैसे करना है वह मैं आप लोग के शामने असेंबल करके दिखाओंगी तो मतलब क्ला क्वाल्टी वाइस को मुझे ठीक ही लग रहा है वस अब तूटा वट तूटा उटा ना हो तो इदिक रहती हूं मैं पहले और पेले और तो देखिए आप काफी बड़ी मतलब इसकी डोल्ची है अब मैं इसको अरेंज कर लेती हूं फिर आप लोगों दिखाती हूं इसका फाइनल मतलब इसको असेंबल करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है बहुत ही एज़ी है तो इसमें निकाल लेती हूं और देखिए इसमें चार तरफ इस तरीके से यह सरकल बने हुए है तो बस हमें इन पाइप को इसी में फसा देना है और इसके ऊपर यह वाली डोल्ची को हमें अरेंज कर देना है तो यह देखिए मैंने असेंब्ल कर दी हूँ आप लोगों को एक सर्प्राइज देती हूं यह मैंने सोचा नहीं था कि यह कुछ इतना बड़ा मतलब मुझे रैक मिलेगा मतलब बहुत ही बड़िया है इसमें मतलब अच्छी खासी हाइट है और मतलब आप देख रहे हैं एक डलिया से दूसरे डलिया की लंबाई भी काफी ज्यादा है मतलब हम इसमें काफी बड़ी बड़ी चीज़ें भी अरेंज करके अच्छे से रख सकते हैं मतलब इसको तो हम किचिन में भी यूज कर सकते हैं मंदिर बस में नहीं काफी अच्छा और्गनाइजर है 450 के रेट के हिसाब से इसमें दो कलर अविलेबिल थे एक यह ब्लैक और एक वाइट तो मुझे अब लग रहा है मुझे शायद वाइट मंगाना चाहिए बट ब्लैक भी बहुत अच्छा है और इसके साथ मुझे यह तो पता ही नहीं थे कि इसमें टायर भी मिले हैं मतलब यह वील्स भी हैं और ऑर्गनाईजर मुझे तो काफी पसंद आया है तो यह वील्स अब बड़ा है कि मेरी मंदिर का सारा समान इसमें आराम से आ जाएगा तो मुझे लगता है कि कहीं और मुझे कुछ लेने के जरुवत ही नहीं है इसी में सारा समान बन जाएगा मेरा तो चलिए अब मैं इसको पूरा और्गनाईज करके अभी अगर इस वीडियो में हो पाया तो ठीक है नहीं तो मैं नेक्स वीडियो में आपको मुझे कमेंट कीजगा मैं नेक्स वीडियो आपको पूरी organization की दिखाऊंगी कि मैंने पूरा मंदर का समान कैसे organize किया हुआ है मैंने कुछ समान बजार से भी लिया हुआ है तो मैं आपको वह भी जल्दी से दिखा देती हूँ जैसे कि मैंने ये साडी cover जो होते हैं हमारे तो मैंने इस साडी कवर लिया हुआ है, क्योंकि जैसे ठाकुर जी की जो heavy dresses होती है, उनको arrange करने के लिए, इनहीं में हम 10-15 dresses आराम से इसमें आ जाती है, तो मैं सारी dresses भगवान जी की इनहीं साडी कवर में पैक करके रख देती हूँ, मतल superb मेरे पास और 2-3 ऐसे मैं नाय कवर्ड कन मगानाए है, तो Jubane के कपड़ों के अब आपकेरी करें बते अशांदों के सब् dude, dog Ania In Please complete, मैं के आप और 2-3 ऐसे मैं एसे कवर्ड क कपड़े होएन, नाय कवर्ड के नए पुदकर बनाय। कि मैं इस डलिया में किस तरीके से अपने मंदर को और्गनाइज करूँगी ये पैकेट में एंड एक और मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने ज्वेलरी के लिए भी एक बॉक्स मंगाया हुआ है कि मैं उसको उपन कर चुकी हूँ तो मैं आप लोगों को भी दिखा देती हूं कि उसमें मुझे कैसे काना जी के सारी ज्वेलरी और्गनाइज करके रखनी है तो नेक्स आइटम मेरा यह है तो यह मैंने ज्वेलरी और्गनाइजिशन के लिए मगाया था तो इसमें इस तरीके के कई सारी पार्टीशन होते हैं तो इसमें हम इसको छोटा या बड़ा भी मतलब पार्टीशन कर सकते हैं जैसे मुझे अगर यह दो चाहिए तो मैं इस उसको पार्टीशन आते हैं तो हम इसमें काफी सारी भगवान जी की जुट चुटी जुटी जुटी जूटी जोटी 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 एक ही बॉक्स में और्गनाइज करके रख सकते आपको इसका लिंक शाहिए तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा मैं कमेंट में आपको लिं बिंदा के दिए हैं तू भंट को इसमें ले जाएं लेकिन फिर तो यह प्रणों को बहुत सुना इतनी सारी सारी चीज़े हो जाती हैं आप देख सकते हैं मेरे पास लड़ू पाल जी भी है और यूगल जोडी भी है तो इन लोगों का ना इतना सारा सामान हो गया था कि अब वो मुझे समझ में ही नहीं आता था कि मैं कैसे क्या और्गिनाइज करूं मैंने यह जो रैक मंगाई है यह भी मैंने नहीं सोचा था कि इतनी बड़ी आ जाएगी लेकिन इस रैक ने मेरी आ कर सकते हैं बहुत अच्छे से और आप इसको कपड़े वगेरा भी फोल्ड करके बहुत यह सानी से इसमें रख सकते हैं तो अब मेरा मतलब अल्मोस्त सारा ही समान हो चुका है अगर आप लोको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा और कमेंट म जरूर बताईएगा कि आप लोको वीडियो कैसा लगा और इसी के साथ मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए रादे रादे